हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से एक और अपडेट, एक और नई जानकारी देने के लिए आपके साथ आ चुका हूं। दोस्तों, बिहार स्वास्थ्य विभाग की तरफ से ANM के लिए एक बार पुनः खुशखबरी आ चुका है। अब जितने भी ANM हैं बिल्कुल रूप से इस खुशखबरी को सुनेंगे और सभी को ये नोटिस भेज देंगे और आप लोग इस वीडियो को भी भेज दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, अपने ग्रुप में स्टेटस लगा लीजिएगा और सबको खुशखबरी बांट दीजिए, क्योंकि ANM का अब ट्रांसफ़र होने के लिए ऑनलाइन होना शुरू हो चुका है। अब ANM का जो ट्रांसफ़र होगा ऑनलाइन शुरू हो रहा है, तो कैसे कैसे ट्रांसफ़र होगा उस पर हम पूरी डिस्कस जानकारी आपको अपडेट देंगे। साथ ही यहाँ पर बहुत बड़ी प्रश्न ये बन करके आती है कि अभी आठ हज़ार आठ सौ तिरपन ANM जो ज्वाइनिंग किया है, इन लोगों का क्या ट्रांसफ़र होगा या नहीं होगा, अगर होगा तो कैसे होगा, ये भी बड़ी प्रश्न है। ये मेन रूप से ही है क्योंकि ग्यारह हज़ार पाँच सौ में यहाँ पर अलग अलग जिलों में वर्क कर रही है ANM सिस्टर, इन लोगों को होम डिस्ट्रिक्ट हो जाता तो बेहतर होता, इन लोगों का कहना भी है। और यहाँ पर स्वास्थ्य मंत्री पहले से भी बोल रहे हैं कि हम होम जिला यहाँ पर ट्रांसफ़र करने के बारे में बोल रहे हैं। तो ट्रांसफ़र को लेकर के अपडेट आया है, नोटिस आया है, विलंब नहीं करूँगा, पूरी जानकारी डिटेल्स आपको इसी वीडियो में देने वाला हूँ, तो वीडियो के अंत तक आप लोग बने रहिएगा। साथियों, मेरी प्यारी सिस्टर, अगर आप लोग ऑफिशियल वेबसाइट पर नहीं गए हैं तो चले जाइएगा, या फिर आपको मैं अपना टेलीग्राम ग्रुप में ये नोटिस डाल दूंगा। एक एक पॉइंट समझ लीजिएगा, मैं अच्छा से आराम आराम से बता देता हूँ। बिहार सरकार स्वास्थ्य विभाग की तरफ से ये विज्ञापन, ये नोटिस जारी किए गए हैं आज के डेट में और अभी ही जारी किए गए हैं। इसमें अगर आप लोग देखिएगा तो स्वास्थ्य विभाग बिहार के अंतर्गत कार्यरत ANM हेतु आवश्यक सूचना। अब बिहार के अंतर्गत जितने भी ANM नौकरी कर रही हो, वो संविदा पर हो या फिर परमानेंट, उन सभी ANM के लिए यहाँ पर जानकारियाँ अपडेट आई हुई है। दोस्तों, यहाँ पर अगर आप लोग बात करेंगे तो इसमें यहाँ पर नोटिस में पूरा देखेंगे सूचना, तो सबसे ऊपर लिखा हुआ है स्वास्थ्य विभाग बिहार के अंतर्गत कार्यरत ANM के स्थानांतरण हेतु दिनांक दस सात दो हज़ार इक्कीस तक ऑनलाइन माध्यम से H T T health dot online dot B I H dot N I C dot in portal पर आवेदन प्राप्त किया गया था। पुनः आवेदन प्राप्त करने हेतु दिनांक छः दिसंबर दो हज़ार बाईस तक समय दिया गया था। यानी कि ये कह रहे हैं कि बिहार के अंतर्गत स्वास्थ्य विभाग के अंतर्गत जितने भी ANM ट्रांसफ़र के लिए इस वेबसाइट के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन किए थे, वो ऑनलाइन आवेदन छः दिसंबर दो हज़ार बाईस तक प्राप्त किया गया था विभाग के द्वारा। उसके बाद पुनः एक बार आप लोग को टाइम दिया गया है कि ज्ञापन संख्या इतना के अनुसार जितने भी ANM हैं वो राज्य स्तरीय पद घोषित कर दिया गया। उक्त क्रम में नया आवेदन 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 में सुधार हेतु पोर्टल पुनः खोला जा रहा है। सभी ANM आवेदन पूर्व के आवेदन अद्यतन कर सकती है, जिनके द्वारा आवेदन नहीं किया गया वह नया आवेदन कर सकती है। उक्त पोर्टल इक्कीस सात दो हज़ार तेईस तक खुला रहेगा। साथ ही दिव्यांग ANM को अपना वर्ग के अपडेट करने का भी प्रावधान किया गया है। ऐसे संबंधित अपना वर्ग संबंधित सूचना अद्यतन कर सकती है। उक्त क्रम में उनको सक्षम प्राधिकार द्वारा नियमित दिव्यांगत प्रमाण पत्र अपलोड करना अनिवार्य होगा। यानी कहने का ये मतलब है, आपको मैं अब आराम से बताता हूँ कि इस वेबसाइट के माध्यम से बिहार के अंतर्गत जितने भी ANM वर्क कर रही थी और ट्रांसफ़र के लिए आपने ऑनलाइन आवेदन किया था, जिनका लास्ट डेट छः दिसंबर दो हज़ार बाईस तक था, तो ऑनलाइन आवेदन कर दिया गया। लेकिन आप यहाँ पर समझिएगा कि तीस, तीस पाँच को याद नहीं है कन्फर्म डेट, लेकिन आप लोग देख लीजिएगा तीस पाँच दो हज़ार तेईस को कैबिनेट का जब बैठक हुआ था तो माननीय मुख्यमंत्री जी की अध्यक्षता में उस टाइम यहाँ पर क्या हुआ कि कैबिनेट में एक फैसला लिया गया और कैबिनेट में पास हुआ कि अब जो ट्रांसफ़र का जो यहाँ पर नियमावली है वो राज्य स्तरीय घोषित कर दिया गया है। राज्य स्तरीय, पहले क्या था, जिला स्तरीय था, अब राज्य स्तरीय घोषित कर दिया गया। राज्य स्तरीय घोषित करने का मतलब राज्य जहाँ चाहेंगे जिस ANM कैंडिडेट को वहाँ पर वो ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो राज्य स्तरीय कैबिनेट में ये पास हो गया। अब राज्य स्तरीय जैसे ही हुआ तो पुराना नियमावली तो ऑलरेडी निरस्त हो गया और नया नियमावली लागू हो गया, राज्य स्तरीय पद घोषित कर दिया गया। अब ये जो घोषित किया गया तो इस बीच क्या हुआ कि अब पोर्टल को पुनः खोलना पड़ेगा क्योंकि पहले वाला कैंसिल हो गया, इसीलिए पोर्टल को पुनः खोला जा रहा है, स्पष्ट भाषा में लिखा हुआ है। और इसके लिए जो कैंडिडेट पहले से आवेदन किए थे वो अद्यतन कर सकती है, यानी कि पूर्व के आवेदन अद्यतन कर सकती है, यानी कि पहले जो आवेदन किए थे वो पुनः खोल करके उस फॉर्म को आप लोग देख सकती हो बिल्कुल रूप से, और अगर आपको कुछ उसमें सुधार वगैरह करना हो तो वो कर सकती हो। साथ ही जिनके द्वारा आवेदन नहीं किया गया है वो आवेदन नहीं किया गया वह नया आवेदन कर सकती है, और जो आवेदन नहीं किए थे छूट गए थे वो नया आवेदन यहाँ पर कर सकती हो। उसके लिए लास्ट डेट इक्कीस छः दो हज़ार तेईस तक खुला रहेगा। और जो दिव्यांग कैंडिडेट है, जो विकलांग है ANM, वो भी अपने वर्ग को अपडेट कर पाएंगे, यानी कि गलती से अगर आपने जो दिव्यांग के अंतर्गत नहीं आते हैं और आप गलत सलत भर दिया तो उसको आप लोग भी सुधार कर सकते हैं। इसके लिए सक्षम प्राधिकार द्वारा निर्मित दिव्यांगत्व प्रमाण पत्र अपलोड करना अनिवार्य होगा, यानी आप जो विकलांग है वो सर्टिफिकेट अपलोड करना आप लोग के यहाँ पर जरूरी पड़ेंगे। और यहाँ पर यह भी लिखा हुआ है कि आवेदन को अधीक्षक, सिविल सर्जन, निदेशक आदि के माध्यम से अग्रसित कराना अनिवार्य होगा, यानी कि फॉर्म जो आप लोग भरिएगा उसको जो वरीय पदाधिकारी हैं, सिविल सर्जन सर हैं, निदेशक सर हैं, इन सभी से अग्रसारित कराना भी होगा। स्थानांतरण हेतु केवल ऑनलाइन माध्यम से प्राप्त आवेदन ही मान्य होंगे, निर्धारित समय के पश्चात प्राप्त आवेदनों पर विचार नहीं किया जाएगा। यानी कि यहाँ पर स्पष्ट लिख दिया गया है, सिर्फ ऑनलाइन आप लोग को करना है और लास्ट डेट से पहले कर लेना है, तेईस इक्कीस छः दो हज़ार तेईस से पहले कर लेना है, तभी जाकर के आपके मान्य होगा। तो चलिए, बड़ी खुशखबरी था, आप लोग समझ गए होंगे, बुझ गए होंगे सब कुछ। अब बात आती है कि ऑनलाइन करूँ कैसे। तो सबसे पहले ये खुशखबरी समझ गए, टाइम है इक्कीस छः दो हज़ार तेईस तक, अभी सात आठ दिन टाइम है। तो मैं आपको इस एक स्पेशल वीडियो बनाऊंगा ऑनलाइन आवेदन करने के लिए, कैसे कैसे करना है, इसलिए हड़बड़ाइएगा नहीं, कल मैं कर दूंगा, कल टाइम निकाल करके मैं वीडियो बना दूंगा और आप लोग फिर जा करके ऑनलाइन अप्लाई करिएगा। ऑनलाइन अप्लाई करने में तीस मिनट लगेगा, मैक्सिमम तीस मिनट बहुत हो गया, इसलिए गलती नहीं करेंगे, आराम आराम से आप लोग ऑनलाइन करिएगा। प्रश्न उठती है यहाँ पर सबसे बड़ी बात कि नया जो ANM आठ हज़ार आठ सौ तिरपन अभी ज्वाइनिंग किए हैं बिहार में, क्या इनको भी यहाँ पर ट्रांसफ़र का मौका मिलेगा? देखिए, इसमें इस नोटिस में आप स्पष्ट देख रहे होंगे कहीं पर संविदा या परमानेंट नहीं लिखा हुआ है, लेकिन परमानेंट का तो ट्रांसफ़र बिल्कुल रूप से होंगे, ये तो कन्फर्म है। जो यहाँ पर जो सेवा जो एक होता है नियमावली के अकॉर्डिंग उतनी सेवा काल पूरे कर लिए होंगे। बाकी संविदा का होगा या नहीं ये आप लोग अपने जो सीनियर सिविल सर्जन सर हैं जहां पर आप ज्वाइनिंग किए वहां पर जा कर के एक बार पता कर लीजिएगा कि क्या जो संविदा पर कार्य कर संविदा वाले के भी होंगे, हमें उम्मीद लगता है, क्योंकि इसमें स्पष्ट नहीं किया गया। वैसे स्पष्ट किया रहा था, जैसे कि आपने जीएनएम का कल जीएनएम का नोटिस आपने देखी होगी जिसमें स्पष्ट था जीएनएम वाला में कि जो परमानेंट जो परमानेंट जीएनएम है वहीं पर वही कैंडिडेट ट्रांसफ़र के लिए ऑनलाइन करेगा, लेकिन इसमें ऐसा कुछ नहीं लिखा है, तो हो सकता है कि संविदा वाले भी होंगे। लेकिन इस चीज़ को एक बार आप लोग अपने सिविल सर्जन सर से या फिर अपने वरीय पदाधिकारी से आप लोग इस चीज़ को कन्फर्म हो जाइएगा कि क्या सर हम लोग भी ऑनलाइन अप्लाई कर सकती हूँ या हम लोग भी इसमें अप्लाई करने के लिए योग्य हैं, तो ही आप लोग इस फॉर्म के लिए अप्लाई करिएगा। बिल्कुल रूप से सुनहरा मौका था, पूरी कंप्लीट जानकारी मिल गया होगा। अधिक जानकारी के लिए ऑफिशियल वेबसाइट पर नोटिस पड़ा हुआ है, वहां पर भी जाकर के देखें। साथ ही कोई डाउट मन में प्रश्न हो तो कमेंट करिएगा। आपके लिए नई वीडियो किस टॉपिक पर लाऊं ये भी आप बताइएगा। साथ ही आपके लिए नई नई वीडियो मैं बनाते रहता हूँ। BTSC anm के बारे में एक जानकारी आपको दूंगा, शाम तक में या रात तक में वीडियो अपलोड कर दूंगा, इसके लिए आप लोग को टेंशन नहीं लेना है। बट अभी इतना ही इस वीडियो में रहने देते हैं। साथियों जो कैंडिडेट यहाँ पर ANM का तैयारी कर रही हो और ANM का नोट्स लेना है तो वो आप लोग बिल्कुल रूप से आ, आ, आपको ये नंबर दिखता होगा, इस पर ANM का नोट्स लेकर के पढ़ाई भी कर सकते हैं घर बैठे। तो चलिए, हमें लगता है कि आप लोग का यहाँ पर जानकारी मिल गया होगा। वीडियो को समाप्त कर देता हूँ। Thank you, मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में।